प्रुथी और आप देख रहे हैं नव भारत डेग दो बार ओलिम्पियन पदक विजेता रहे चुके हर्याना के सुशील कुमार को रविवार को गिरफतार कर दिया गया सुशील कुमार को सागर धंकर हत्याकान में गिरफतार किया गया आपको बता दे कि मई चार की रात को यह घटना दिली के छटर साथ स्टीडियम में गडी जहां जूनियर पहरवान सागर धंकर को मौत के घार उतार दिया गया तीन हफ़ते फरार रहने के बाद सुशील कुमार उसके साथ ही अजे सहरावत को मौनका मेट्रो स्टीशन के पास से गिरफतार किया गया सुशील और अजे दोनों को गिरफतारी के बाद उविनी कोट में पेश किया गया कोट ने उन्हें छे दिन की पुलीस रिमान में भेज दिया है आपको बता दे कि दोनों को गिरफतारी के बाद पूश्टाश की जा रही है और दोनों के बयानों को क्रॉस चेक किया जा रहा है सुमभार को पुलीस पहलवान सुशीर कुमार और अजे को 36 साल स्टेडियम ले गए और उस और 4 मैं की रात की एक एक घटना को दोहराने को कहा पुलीस आरोपियों को मॉरल टाउन के फ्लैट पर भी ले गए जहां से सागर धंकर को उठा कर 4 मैं की रात को 36 साल स्टेडियम लाया रहा था सुशीर कुमार के शालमा बाग पर भी पुलीस आरोपियों को ले गए ताकि उनसे पूच्टाश की जा सके आपको बता दे कि सुशीर कुमार ने पुलीस की फूच्टाश के दुरान 4 मैं की रात को यानि की घटना के दौरान ही 36 साल स्टेडियम में मौजूद होने की बात को कबूर कर लिया है और कहा है कि वे लड़ है पहलवानग के बीच केवल सुखा कराने के लिए ही मौजूद थे लेकिन सागर धंकर को 36 स्टेडियम में अगवा कर लेकर आने की बात को अभी भी नहीं स्विकारा है पुलीस ने बताया कि सुखील कुमार और उसके साथियों ने सागर धंकर को उसके मौलल टाउन की घड से अगवा कर 36 साल स्टेडियम लेकर आए और उसके साथ मार पीट की ताकि उससे दूसरे पहलवानों के आगे गाली गलोच करने के लिए सबक सिखाया जा सके पुलीस ने यह भी बताया कि सुखील कुमार ने अपने एक साथी को उसके पीटते हुए की विडियो रेकॉर्ड करने को कहा ताकि उससे सबक सिखाया जा सके और दो बार उलम्टिक पदक विजेता का अपमान करने की हमत ना करे सागर धंकर के खाव इतने गहरे थे कि उसने हॉस्पिटल में ही दम तोड़ दिया आपको बता दे कि सुखील कुमार को फिलहाल टाइट सेक्योरजी में रखा गया है क्योंकि हर्याना से सोनेपत के संदीव कला नाम के बतमाज जो पिछले साल हर्याना की पुलीस की रासत से पराद हो गया था वह सुखील कुमार को उसकी जान को लेकर धंकियां दे रहा है आज की खास पेशकोष में बसकता ही बापकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए नब भारत टोडे के साथ